केमिकल सेक्टर का ग्लोबल प्लेयर लक्ष्मी ओर्गैनिक्स का शेयर आने वाले कुछ समय के अंदर अपने पिछले हाई 570 रुपे को क्रॉस करके 600 रुपे तक का भाव दिखा सकता है लक्ष्मी ओर्गैनिक्स का शेयर आज भी अपने IPO प्राइस 130 से अगर देखें तो लगबग 2.2 के मल्टिपल पर काम कर रहा है और कमपनी लगबग 107 टाइम सब्सक्राइब हुई थी अपने IPO पर कहने का मतलब कमपनी एक strong fundamental वाली कमपनी थी जो कि उसके IPO के टाइम पर लोग उन लोगों को बिल्कुल घबराने की जोड़त नहीं है क्योंकि ये वीडियो उनी लोगों के लिए है जो इस शेयर में फसे हुए है और साथ ही साथ जो लोगबग अब केमिकल सेक्टर के अंदर पैसा लगाना चाह रहे हैं क्योंकि लक्ष्मी ओर्गैनिक्स का जो कैपेक दिखाई दे रहा है जो कि उसके फिनेंशल में क्लियर कट दिखाई दे रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ लक्ष्मी ओर्गैनिक्स का डिटेल एनलेसिस करने जा रहा हूं लक्ष्मी ओर्गैनिक का बिजनेस बेसिकली दो डिवीजन में बटा हुआ है एक डिवीजन में कमपनी एसिटल इंटर्मेडियेट्स केमिकल्स बनाती है और दूसरी डिवीजन में कमपनी स्पेसिलिटी इंटर्मेडियेट्स केमिकल्स बनाती है एसिटल इंटर्मेडिये पर आती है अगर चाइना से के बिजनेस को फटा कर देखें और साथ इसाथ अगर हम हम इस पेसलिटी केमिकल की बात करें तो कंपनी विश में टोप फाइव कंपनियों में जानी जाती है और कंपनी जिस तरीके के कंपनी के प्रोड़क्ट यूज होते हैं जहां पर 14% कंपनी को रेवेन्यों आता है डाइज एंड पेंट्स सेक्टर के अंदर भी कंपनी के प्रोड़क्स यूज होते हैं प्रिंटिंग और पैकेजिंग इंडेस्ट्री भी कंपनी के लिए काफी बड़े इंडेस्ट्री है जहां पर कंपनी को लगबग 28% का revenue आता है साथ इसाथ कंपनी के प्रोड़क्ट्स जो हैं फ्लेवर एंड फ्राइगनेस इंडस्ट्री के अंदर भी यूज होते हैं और जिस तरीके के कंपनी के प्रोड़क्ट्स हैं वो किसी भी कंपनी के लिए अगर उनको अपना को बना सकती है तो इस तरीके के जो केमिकल्स होते हैं इनकी डिमांड बहुत जादा हाई होती है और गैनिक की परजेंस भारत में तो है ही साथ ही साथ विश्व में कंपनी का काम बहुत व्यापक स्थर पर फैला हुआ है यूरोप जैसी मार्किट काफी बड़ी मार्किट ह है जहां से कमपनी को fy23 के अंदर लगवा 55% revenue का हिच्सा आया है अमेर्यका जैसी मार्किट से कमपनी को 20% revenue को हिच्सा आता है एशिया के अंदर कमपनी को 10% का revenue आया है मिडल इस से कमपनी को 9% का revenue आया है और साथ सी साथ अफरीका के के अंदर company की को 5% revenue आया मिंस company की global presence काफी अच्छी अगर पास्ट में आप जा कर देखें तो company ने बहुत अच्छी growth एचीव की है जिस growth के अंदर अगर हम देखें तो company ने organic और इन और गैनिक दोनों ही growth फर focus किया है जिसके कारण ये company इतनी sales को अपनी बढ़ा पाई है इतनी तेजी से अगर हम देखें तो company ने इन और गैनिक growth के अंदर लगवग तीन बड़े बड़े acquisition किये हैं 2010 में company ने क्लेरियंट केमिकल नाम की company का दिकरन किया था 2019 के अंदर मिटैनी नाम की company ने एक company का acquisition किया था और 2021 के अंदर yellow stone नाम की company का company ने acquisition किया तो company ने organic growth के साथ इन और गैनिक growth पर भी काफी काम किया है company लगवग 2% अपने specialty chemical का revenue है उसको R&D expenses पर regular basis पर खर्च करती है जिसके कारण company नए नए product डवलप करती रहती है और उनको pipeline में लेकर चल रही है company का management भी बड़ा well experience management है company के अगर हम chairman की बात करें तो रवेग गोइंका जी का लगवग 30 साल का experience है chemical industry के अंदर और वहीं अगर हम बात करते है company के MDN CEO की तो वहाँ पर राजन बैंक के टेश्वराजी है उनका भी 20 साल का experience है लगवग BASF जैसी company के साथ तो company का management देखा जाए तो बहुत जादा well experience management जैसा मैंने आपको पताया कि company के लिए Europe एक बहुत बड़ी market है तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण रहा है जिसके कारण company के share कितनी पिटाई हुई है company Europe को लेकर काफी बड़ा अच्छा business करती थी FY23 के अंदर भी company ने किया और कोरोना के बाद जिस तरीके से आर्थिक मंदी विश्व में आई उसका सबसे जादा bad impact यूरोप और अमेरिका जैसी marketों पर पढ़ा और FY23 के अंदर company का लगबख 78% revenue इन दोनों जगे से ही आ रहा था तो ये कही ना कही इस company के लिए एक बहुत बड़ा challenge बनकर सामने आया पर company देखा जाए तो FY23 के अंदर भी loss में नहीं आई पर company की sales में थोड़ी degrowth देखी गई पर Q1 FY24 कहीं ना कहीं ये बता रहा है कि अब company ने base बना लिया है जिस तरीके से company ने अपनी strategy को change गया है जोगरिफिकल वाइज अगर हम देखें Q1 FY24 के अंदर अब company का यूरोप से revenue 55% से घटकर लगबख 30% आ रहा है ने अमेरिका जैसी market ओपर भी focus बढ़ाया है जो company का revenue FY23 के अंदर अमेरिका से 20% आया था वो बढ़कर 32% हो चुगा है क्योंकि company को समझ में आ रहा है चाइना प्लस वन वाली policy पर भी अगर company चलेगी तो अमेरिका है काफी बड़ी market है जो कि अब चाइना प्लस वन जैसी market भी चाता है अपने देश के अंदर यहीं Asia की बात करें तो company ने 10% से अपने revenue को बढ़ा कर 13% किया है total sales का अगर हम बात करें Middle East की तो वहाँ पर भी company ने अपने business को 9% से बढ़ा कर 13% किया है और Africa के अंदर भी company ने बड़ी तेजी से grow किया अपना business 5% से बढ़ा कर लगब 11% sales का इस सब अफरीका जैसी market से आ र 50% रह गया है जो कि यह बता रहा है कि company अब जो है अपनी बुक को बड़ा diversified कर रही है ताकि अगर future में किसी भी तरीके का कोई शौक आए तो उसको company easily absorb कर चेके है इसलिए company जोगरिफिकल परजैंस को भी change कर रही है और साथी साथ clients पर भी अपनी जो बुक है उसको diversified कर र से आता है और जबकि specialty intermediates के अंदर अगर हम profit का देखें तो company को लगबग 70% हिस्सा आता है और Acetal intermediates के अंदर लगब 35% हिस्सा आता है जो कि यह बताता है कि company का specialty intermediates पर focus होने का कारण यह है क्योंकि company को उस पर margin ज्यादा आता है इस current company उस segment पर काफी focus कर रही है segments के अंदर company काम कर रही है अब इसके अंदर future growth भी बड़ी अच्छी देखी जा रही है बताया यह जा रहा है specialty intermediates का जो कारोबार है वो अगर देखा जाए तो globally लगबग 5.2% के साफ से बढ़ने वाला है और अगर हम उसको domestic के साफ से देखें तो लगबग 10% की growth इस business में अब दिखाई दे रही है यही अगर हम assetail market की बात करें तो वो भी लगबग 6% के साफ से growth होती दिखाई दे रही है भारत के अंदर और विश्व के अंदर जो कि यह बता रहा है कि कहीं न कहीं इस company के लिए आगे आने वाला समय अच्छा है और इसको बजार ने कहीं न कहीं आप देखें तो discount किया है और क्योंकि company का share लगबग 200 रुपे से recover होके अब लगबग 300 रुपे के आसपास आया है कहने का मतलब बजार induce को लेकर भी आप काफी positive हैं company का capex plan की भी बात करें तो आने वाले समय में company का एक बड़ा अच्छा capex plan है जो की इस समय वर्क कर रहा है आने वाले समय में company के पास production भी काफी बढ़ने वाली है company इस समय लगबग 1260 करोड रुपे का capex करने में लगी वी है जिसके अंदर company लगबग अपने एक दहेज वाले जो प्लांट है उसके अंदर बड़ा capex कर रही है और साथी साथ एक दूसरे प्लांट के अंदर भी company जो है अपनी capacity को expand करके specialty chemicals के अंदर एक बड़ा portfolio बनाने क company को काफी मदद मिलने वाली है यहीं अगर management की बात करें तो management भी काफी aggressive हो के company के लिए यह बता रहा है कि आने वाले समय के अंदर अब company को जो है company अपनी ROCE को return on capital employed को 20% प्लस maintain करके दिखाएगा क्योंकि company ने past में ऐसा करके भी दिखाया है और यही कारण था जिसके कारण क FY212 के अंदर company के share में इतनी बड़ी तेजी आई थी लिस्ट होने के बाद और IPO 107 टाइम सब्सक्राइब हुआ था अगर आप company की पिछले 8 साल की भी जर्नी देखें तो आपको पता लगेगा कि इस company की जर्नी बड़ी शांदार रही है company ने March 2015 के अंदर 1074 करोड रुपे की sale दिखा कर उस पे net profit 21 करोड रुपे का बनाया था जो की FY22 के अंदर financial year 2022 के अंदर लगबग 3080 करोड की sale में बदल जाता है और 257 करोड रुपे का profit होता है और FY23 के अंदर company को थोड़ा degrowth देखनी पड़ी थी जो मैंने कारण आपको पताया जब भी company 2800 करोड रुपे के आसपास की sale record करती है और 125 करोड रुपे का profit बनाती है तो इस company ने अगर देखा जाए तो बहुत अच्छी growth की है अपनी sales और profit में पिछले 8 सालों के अंदर अगर हम company का operating profit margin देखें तो 2015 के अंदर लगबग 8% का था और 2022 के अंदर लगबग 12% का था जो की इस समय 9% का रहा March 2023 के अंदर वो भी ये बता रहा है कि company के कही न कहीं base बन चुका है अब company इस से नीचे जाती हुई नहीं दिखाई देरी जिस हिसाब से company का margin भी बता रहा है तो अब कही न कहीं company का आगे margin भी यांसे सुजरने की उमीद है वो भी double digit में जाता हुँआ दिखाई देरा और company अगर debt to equity के इसाब से देखी जाए तो काफी comfortable position पे है company का debt to equity capex के बाद भी लगबग 0.23 है जो कि ये बता रहा है कि company इस समय comfortable या comfortable इस्तिति में है यहीं अगर हम बात करें company के short term target के लिए तो ये company यहाँ से आपको लगबग 20% का return दे सकती है आने वाले 6-7 महिने के अंदर और अगर हम एक थोड़ा सा long term portfolio के इसाब से सोच कर और broad view लेकर इस company को सोचें तो ये company यहाँ से लगबग 600 रुपे का target दिखा सकती है इसा कहने के पीछे मेरे पास एक बड़ा solid region है वो है company की growth 2015 के अंदर जिस तरीके से company ने अपनी sales की journey को आगे बढ़ा कर उसको 3080 करोड के आसपास पुचाया था 2022 के अंदर वो ये बता रहा है कि company ने अपनी sales पर लगबग 35% की growth दिखाई है और अब जिस तरीके से positive headwinds सेल रहे हैं sector के लिए तो वो भी ये बता रहे हैं कि company अपनी पिछली growth को achieve करेगी capex के दम पर अगर हम March 2023 की जो company की sales है लगबग 3900 करोड की उस पर भी उठा कर देखें और company पिछले growth को achieve करे तो लगबग 4100 करोड रुपे के आसपास की company sales achieve कर सकती है जो कि ये बता रहा है कि March 2022 के अंदर जब company को price to sales 4 का multiple बजार दे रहाता easily company की performance पर और company अगर वैसी ही performance वापस लियाती है आपसे company की market cap लगबग 16000 करोड रुपे की होनी चाहिए जो कि इस समय लगबग 7900 करोड रुपे की है तो ये कही न कहीं सिधा सिधा ये बता रहा है कि company का share price अब आने वाले डेट दो सालों के इंदर यहां से सिधा सिधा आपको double दिखाई दे सकता है वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नमस्कार